ये है भोले बाबा नारायण हरि उर्फ सूरजपाल, जिनकी तलाश में पुलिस ने दिन को दिन नहीं रात को रात नहीं समझा। वो बाबा आज सामने आया। सामने आते ही बाबा ने अपने भक्तों की पीड़ा को इन शब्दों में बयां किया और उन्हें खास मैसेज भी दिया है।
हम दो जुलाई की घटना के बाद बहुत ही व्यथित हैं। प्रभु हमें बस संगत को इस दुख की घड़ी में घड़ी से उबरने की शक्ति दें। सभी शासन एवं प्रशासन पर भरोसा बनाए रखें।
हादसा हुआ दो जुलाई दो हज़ार चौबीस को और छह जुलाई दो हज़ार चौबीस को बाबा सामने आए, यानी कि हादसे के चार दिन बीत जाने के बाद बाबा कह रहे हैं कि इस हादसे पर बहुत दुख हो रहा है, प्रशासन पर भरोसा रखें। अब पुलिस प्रशासन पर तो बाबा को भरोसा होगा ही, एफ I R में आरोपी जो नहीं बनाया गया है। खैर, इसके आगे सुनिए नारायण हरि उर्फ सूरजपाल हादसे का जिम्मेदार किसे ठहरा रहे हैं।
हमें विश्वास है जो भी उपद्रवकारी उपद्रवकारी हैं वो बख्शे नहीं जाएंगे।
सुना आपने, भोले बाबा का मानना है कि ये सब उपद्रवियों का किया धरा है, इसलिए वो कह रहे हैं कि उपद्रवियों को बख्शा नहीं जाएगा, उन पर सख्त से सख्त एक्शन होगा। लेकिन कौन से उपद्रवी ये बाबा नहीं बता रहे हैं। इसके आगे बाबा सूरजपाल ने घायलों और इस हादसे में जान गंवाने वाले लोगों के साथ खड़े रहने की बात कही। कहा कि समिति के सदस्य जीवन भर पीड़ितों की मदद करेंगे।
हमने अपने वकील डॉक्टर ए पी सिंह जी के माध्यम से कमेटी के महापुरुषों से ये प्रार्थना की है कि दिवंगत आत्माओं के परिजनों एवं इलाजरत घायलों के साथ जीवन पर्यंत तन मन धन से खड़े रहने का आग्रह किया है।
बाबा कैमरे के सामने आ गया, लेकिन बड़ा सवाल यहाँ ये उठता है कि जब वो खुद ही को दोषी नहीं मानते हैं तो पुलिस से बचकर क्यों भाग रहे हैं, और जब वो कैमरे के सामने हादसे पर बयान दे सकता है तो पुलिस के सवालों से क्यों भाग रहा है। बता दें कि कुछ दिन पहले बाबा को लेकर ये खबर सामने आई थी कि बाबा हादसे के बाद से अंडरग्राउंड हो गया है।